हाय बच्चों, कैसे हैं आप लोग। Welcome to paper hacker YouTube channel. आज हम लोग फिर पढ़ेंगे BA part 1 second semester का पॉलिटिकल साइंस। प्रश्न नंबर 5 तक आप लोग को हमने बता चुका था। आगे प्रश्न नंबर 6 अब आप लोग को हम आज बताएंगे। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए यहाँ क्या है प्रश्न नंबर 6। देखिए क्या पढ़ेंगे हम लोग, BA part 1 semester second का पॉलिटी पॉलिटी पढ़ेंगे। 5 नंबर तक हमने आपको बता चुका था, आज हम फिर 6 नंबर पढ़ाएंगे आप लोग को। ओके, वीडियो ध्यान से देखिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। व्यवहारवाद प्रश्न नंबर 6 क्या कह रहा है, व्यवहारवाद से आप क्या समझते हैं? व्यवहारवाद से आप क्या समझते हैं? बिहेवियर। व्यवहारवाद तथा उत्तर व्यवहारवाद में क्या अंतर है? देखिए यहाँ क्या कह रहा है, व्यवहारवाद तथा उत्तर व्यवहारवाद में क्या अंतर है, इसको समझने वाली बात है। देखिए आगे हम समझाएंगे। अथवा राजनीति विज्ञान के व्यवहारवादी आंदोलन का परीक्षण कीजिए। राजनीति विज्ञान के व्यवहारवादी आंदोलन भी हुए थे उस समय, उसका परीक्षण करना है, ठीक है। अथवा व्यवहारवाद के उदय के कारणों पर प्रकाश डालिए। व्यवहारवाद के उदय के कारणों पर प्रकाश डालना है, उसको देखना है, स्पष्टीकरण बताना है उसका, ठीक है। उत्तर क्या कह रहा है बच्चों, देखिए यहाँ, 7वें दशक में व्यवहारवादी के खिलाफ घोर असंतोष उत्पन्न होने लगे। 7वीं शताब्दी में, 7वें दशक में जो है व्यवहारवादी के खिलाफ घोर असंतोष उत्पन्न होने लगे, ठीक है। कुछ आलोचक व्यवहारवाद को कोरा भ्रम मानते हैं। कुछ आलोचक जो है, कुछ जो आलोचक हैं वो क्या मानते हैं, कोरा भ्रम मानते हैं। इस संतोष के फलस्वरूप एक नया आंदोलन का उदय हुआ, उठ खड़ा हुआ। कौन सा नया आंदोलन उठ खड़ा हुआ बच्चों, देखिए यहाँ, जो उत्तर व्यवहारवाद के नाम से प्रसिद्ध है। किस नाम से प्रसिद्ध है? उत्तर व्यवहारवाद। उत्तर व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहारवाद के नाम से उस आंदोलन का नाम क्या है, प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखिए, उत्तर व्यवहारवाद व व्यवहारवादी, उत्तर व्यवहारवाद व व्यवहारवादी उपागम को प्रमाणिक मानते हुए किंतु वे राजनीति विज्ञान को नई दिशाएं देना चाहते थे। कौन नई दिशाएं देना चाहता था? देखिए यहाँ बताइए, कौन नई दिशाएं देना चाहता था?
उत्तर व्यवहारवाद व व्यवहारवादी, उत्तर व्यवहारवाद व व्यवहारवादी जो है उसको क्या करना चाहते थे, उसे एक नया मोड़ देना चाहते थे, उसे एक नई दिशा देना चाहते थे। देखिए यहाँ नई दिशाएं देना चाहते थे। देखिए यहाँ उत्तर व्यवहारवाद किसी एक विचारधारा अथवा पद्धति विज्ञान से संबंध नहीं है, एक विचारधारा से संबंधित नहीं है, वो अनेक विचारधाराएं से संबंधित है, अनेक पद्धति से विज्ञान से संबंधित है। नेक्स्ट, इस आंदोलन में पुरातनवादी, वामपंथी, पांडित्यवादी आदि सभी सम्मिलित है। कौन कौन सम्मिलित है? देखिए यहाँ आंदोलन में पुरातनवादी, वामपंथीवादी, पांडित्यवादी आदि सभी क्या है, सम्मिलित हैं, एग्जीक्यूटेड हैं इसमें। डेविड ईस्टन के, डेविड किससे, डेविड ईस्टन के शब्दों में अतः यह नया परिवर्तन वास्तव में क्रांतिकारी है। नया परिवर्तन क्या था? देखिए यहाँ क्रांतिकारी, क्रांतिकारी क्या था? एक नया परिवर्तन कोई भी जब लाते हैं हम लोग मार्केट में या कहीं भी, तो क्या होता है, क्रांतिकारी होता है, क्रांतिकारी रूप होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि वो नया परिवर्तन जो था वो क्या था, क्रांतिकारी था। वह एक प्रतिक्रिया मात्र नहीं थी। क्या थी? प्रतिक्रिया मात्र नहीं थी, रूपांतर है। क्या है? रूपांतर है, परीक्षण नहीं, नवनिर्माण है। परीक्षण नहीं था, वो एक नया सा निर्माण था, प्रतिक्रिया नहीं है। नेक्स्ट देखिए आगे, आगे क्या कह रहा है बच्चों, देखिए यहाँ उत्तर व्यवहारवाद के मूल सिद्धांत निम्नलिखित हैं। उत्तर व्यवहारवाद के मूल सिद्धांत भी कुछ हैं, वो निम्नलिखित हैं। कौन कौन है? देखिए यहाँ व्यवहारवाद के मूल सिद्धांत निम्नलिखित हैं। फर्स्ट क्या कह रहा है, तकनीकी प्रयोग, तकनीकी प्रयोग, टेक्निकल यूजेस क्या है? देखिए यहाँ व्यवहारवादी अनुसंधान के विषय की अपेक्षा तकनीक को, व्यवहारवादी अनुसंधान की अपेक्षा तकनीक को, टेक्निकल को क्या क्या अधिक महत्व देते हैं। टेक्निकल का तो कोई भी महत्व देगा ही ना जी, है? समझ रहे हैं ना आप लोग। टेक्निकल को जो है व्यवहारवादी की अपेक्षा तकनीक को अधिक महत्व देते हैं। उनके लिए मानो तकनीक ही सब कुछ। इसके विपरीत उत्तर व्यवहारवाद में तकनीक की अपेक्षा विषय वस्तु का महत्व अधिक है। उत्तर व्यवहारवाद में तकनीक की अपेक्षा क्या है, विषय वस्तु का अधिक महत्व है। यदि इन दोनों में से किसी एक का, इन दोनों में से किसी एक का परित्याग करना आवश्यक हो तो तकनीक को छोड़ा जा सकता है। किसी एक को क्या करना, पकड़ना हो, किसी एक का त्याग करना हो, दोनों को नहीं पकड़ना हो, किसी एक का त्याग करना हो तो किसको त्याग करेंगे हम लोग? तकनीक को छोड़ सकते हैं, ठीक है। तकनीक हो अथवा न हो, तकनीक टेक्निकल हो या न हो, यहाँ क्या करा है, यह आवश्यक है कि विषय वस्तु अर्थात अनुसंधान का विषय सामाजिक दृष्टि से प्रासंगिक और उपयोगी होना चाहिए। नेक्स्ट, इसी लाइन को फिर से रिपीट करते हैं। देखिए यहाँ, यह आवश्यक है कि विषय वस्तु अर्थात अनुसंधान का विषय सामाजिक दृष्टि से प्रासंगिक और उपयोगी होना चाहिए। सेकंड नंबर पॉइंट देखिए बच्चों, ध्यान से देखिएगा, मूल्यात्मक सिद्धांतों के प्रति जागरूकता, मूल्यात्मक सिद्धांतों के प्रति जागरूकता, ठीक है। सेकंड नंबर पॉइंट करा, राजनीति विज्ञान या अन्य कोई, राजनीति विज्ञान या अन्य कोई भी हो, सामाजिक विज्ञान मूल्यों की दृष्टि से तटस्थ नहीं हो सकता। सामाजिक मूल्य विज्ञान से क्या होता? तटस्थ नहीं हो सकता। इसलिए अनुसंधानकर्ताओं को बुनियादी मूल्यांकन सिद्धांतों के प्रति जागरूक रहना चाहिए। बुनियादी मूल्यांकनों के प्रति क्या करना चाहिए? जागरूक रहना चाहिए, उत्सुक रहना चाहिए, ठीक है। समझ में आ रहा है बच्चों आप लोग को? मूल्यों तथा सभ्यता के विकास, मूल्यों तथा सभ्यता के विकास में मनुष्यों की सदैव ही महत्वपूर्ण भूमिका रही है। अपने इस उत्तरदायित्व से नहीं बच सकते हैं, कोई भी अपने उत्तरदायित्व से, अपने निर्वहन से कोई बच नहीं सकता। इसलिए ये क्या कहते हैं, वो अपने इस उत्तरदायित्व से नहीं बच सकते हैं। इसलिए उनका उत्तरदायित्व है। क्या उत्तरदायित्व है? वे मूल्यों का निरंतर परीक्षण करते रहे। मूल्यों का क्या करते रहे? निरंतर परीक्षण करते रहे। परीक्षण, देखिए यहां परीक्षण करना है, परीक्षण <coughs> परीक्षण करते रहें और समयानुसार नवीन मूल्यों की स्थापना करते रहें। जब जब समय आए तो नई नई मूल्यों का क्या करते रहें? स्थापना भी करते रहें। ओके बच्चों, थर्ड नंबर पॉइंट देखते हैं क्या कह रहा है। उत्तर व्यवहारवाद का क्षेत्र व्यापक है। उत्तर व्यवहारवाद का क्षेत्र क्या है? बहुत ही व्यापक रूप पकड़ लिया। उत्तर व्यवहारवादियों का मत है, क्या मत है कि व्यवहारवाद केवल विद्यमान परिस्थितियों का अध्ययन एवं विश्लेषण करते हैं। व्यवहारवाद क्या करते हैं? विद्यमान परिस्थितियां जो हैं उनका विश्लेषण करते हैं, पर वे उनकी, देखिए यहाँ पर वे उनकी क्या करते हैं, पर वे उनकी परिस्थितियों के औचित्य पर विचार नहीं करते। परिस्थिति के औचित्य पर क्या करते? विचार नहीं करते। इससे राजनीति की क्रूर वास्तविकता पर पर्दा पड़ता है। राजनीति क्रूर वास्तविकता जो है, क्रूर वास्तविकता किसकी? राजनीति की। देखिए यहाँ राजनीति की, राजनीति की क्रूर वास्तविकता पर पर्दा पड़ता है। राजनीति विज्ञान का यह भी कार्य है कि उस पर्दे को हटाने में सहायक बने। राजनीति विज्ञान का यह भी कार्य है, कौन सा कार्य? यह भी कार्य है कि उस, सॉरी फिर से, राजनीति विज्ञान का यह भी कार्य है कि उस पर्दे को हटाने में सहायक बने जिससे कि वह संकट की घड़ी में मानव जाति की असली आवश्यकताओं की दृष्टि से उपयोगी हो सके। असली आवश्यकताओं की दृष्टि से क्या हो सके? उपयोगी हो सके। 4 नंबर पॉइंट देखिए यहाँ, तथ्यों एवं विश्लेषण पर बल। तथ्यों और विश्लेषण पर हम लोग को क्या करना है? बल देना है, ठीक है। व्यवहारवादियों का एक तर्क यह भी है कि यदि, व्यवहारवादियों का क्या तर्क है? यह भी है एक, कौन सा तर्क है? देखिए यहाँ, केवल तथ्यों के वर्णन एवं विश्लेषण पर ध्यान केंद्रित किया जाए। किस पर ध्यान केंद्रित किया जाए बच्चों?
तथ्यों और विश्लेषणात्मक तथ्यों पर वर्णन पर विश्लेषण पर ध्यान केंद्रित किया जाए तो उन तथ्यों को क्या करते हैं, व्यापक संदर्भ में समझना कठिन हो जाता है। मतलब कि एक्सपेंडेड फॉर्म में क्या करना है, उसको समझना बहुत ही हार्ड हो जाता है, बहुत ही कठिन हो जाता है। देखिए यहाँ बहुत ही कठिन हो जाता है, बहुत ही कठिन हो जाता है। देखिए यहाँ कहाँ थे हम, देखिए फिर से कठिन हो जाता है। आगे फलस्वरूप अनुभविक राजनीतिक विज्ञान उन तथ्यों का, अनुभविक राजनीतिक विज्ञान जो है उन तथ्यों का, किन तथ्यों का, समर्थक और पोषक बन जाता है। समर्थक मतलब सपोर्टर, क्या सपोर्टर, देखिए सपोर्टर हो जाता है, समर्थक बन जाता है उन तत्वों का जिनका वह अन्वेषण करते हैं, जिनका वह अन्वेषण करते हैं। व्यवहारवाद तथा उत्तर व्यवहारवाद में निम्नलिखित अंतर है। व्यवहारवाद व उत्तर व्यवहारवाद, अभी हमने आपको क्या बताया, व्यवहारवाद, फिर क्या बताया, उत्तर व्यवहारवाद। तो दोनों में क्या है, डिफरेंस है, अंतर है। यही हम लोग को समझना है, क्या अंतर है भाई। देखिए यहाँ अध्ययन उद्देश्यों की भिन्नता, फर्स्ट नंबर पॉइंट क्या है, अध्ययन उद्देश्यों की भिन्नता, ठीक है, डिफरेंस। देखिए व्यवहारवाद तथा उत्तर व्यवहारवाद में अध्ययन के, व्यवहारवाद व उत्तर व्यवहारवाद में अध्ययन के फलस्वरूप, अध्ययन के फलस्वरूप उद्देश्यों में भिन्नता पाई जाती है। उद्देश्यों में क्या पाई जाती है बच्चों, भिन्नता पाई जाती है। क्या भिन्नता पाई जाती है अभी बता रहे हैं आपको हम। व्यवहारवाद ने इस सिद्धांत को आधार माना है कि अस्पष्ट, अस्पष्ट, देखिए यहाँ अस्पष्ट, व्यवहारवाद ने इस सिद्धांत को आधार माना है कि अस्पष्ट रूप से, स्पष्ट रूप से नहीं, अस्पष्ट रूप से। देखिए यहाँ आगे देखिए, अस्पष्ट रूप से। देखिए बच्चों यहाँ वैज्ञानिक दृष्टिकोण से जो है कि प्रति भिन्न भिन्न विचार थे, यही हम पढ़ाए थे आप लोग को। फिर से व्यवहारवादी अतिशय वैज्ञानिक अध्ययन पर बल देते हैं कि उनके अध्ययन में मूल्यों के प्रति उदासीनता भी दृष्टिगोचर होती है, परंतु उत्तर व्यवहारवाद यह मानते हैं कि समाज में बुद्धिजीवियों की एक विशेष तथा महत्वपूर्ण भूमिका होती है। उनका यह दायित्व है कि असभ्यता मानवीय मूल्यों की रक्षा करेगा। असभ्यता क्या करेगा, मानवीय मूल्यों की रक्षा करेगा। यदि बुद्धिजीवियों द्वारा इस दायित्व का निर्वहन नहीं किया जाएगा तो वह यन्वित अथवा शिल्पकार बनकर रह जाएंगे, यन्वित अथवा शिल्पकार बनकर ही रह जाएंगे। ओके बच्चों, वीडियो अच्छा लगे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ाएंगे। Thanks for watching, thanks Bareilly.